तो हलो एंड वेलकम अगें दोस्तों भाई साब इस इच कॉल्ड मास्टर माइन गेम भाई बिलकुल यह लोग करना क्या चाहते इस बार को समझ वे नहीं आ रहा है पहले तो देखो इतना ज्यादा लंबा गैप ले लिया डंकी का ड्रॉप बन निकाला उसके बाद थोड़ा साइलेंट रहे गए देन जब सेकेंड ड्रॉप आ रहा है भाई पहले तो यह थियोरी बड़ी जवर्दस लग रही है यह टीजर को टीजर नहीं बोल रहे है सौंग को सौंग नहीं बोल रहे है यह कुछ नया लेकर आए है राजकुमार हिरानी बावा कुछ हमारे लिए न कही थी बिल्कुल अपने वादे पर खर उतर रहे हैं भाई ब्रॉप छे आने हैं लेकिन कैसे आने हैं यह हम टैगरेंगे अभी तक जब लो टीजर आया ब्रॉप वन आया हमें टीजर देखके लगा कि भाई साब यह सारा कॉंटेंट यार अगर ऐसे ही निकाल देंगे तो मतलब छटपटा आ रहे हैं बाहर जाने के लिए लंडन जाने के लिए कैसे कैसे यह अपनाएंगे वह चीज वहाँ डॉप बन में समझ में आ रही थी तो दूसरा यह समझ में आ रहा था कि भाई डॉप टू में क्या निकलने वाला है मतलब मुवी की कहानी से रिलेटेड यह लोग टीजर निकालेंगे और साइद लंडन में यह लोग पहुंच जाएंगे उसके बाद या फिर यह जो बीच की जरनी देखने को मिली जो स्नैपर वाला सौट था वहाँ पर वो जो बीच का सौट है साइद उसका पार दिखाएंगे तो ऐसे करते करते यह सारी फुल एक्टिव हो चुके हैं यह लोग क्योंकि देखो इन्हें सीरियस होना पड़ेगा क्योंकि सामने सालार है सामने डाइनासौर है भाई डारलिंग परभास जो बिल्कुल तबाही मचाते हुए आगे चल रहा है यूएसे में कुछ एक जिगए फ्लेक्सिबिलीटी में अध्वांस बुकिंग ऑपन होई है और जबर दस तरीके से वहां रुजान भी देखने को मिला है प्रॉपर एटवांस बुकिंग अभी स्टार्ट नहीं होई है लेकिन उसके बाद भी जो एक महने पहले ही एडवांस बुकिंग होई है इस चीज़ को टैकल करने के लिए करना पड़ेगा और ये लोग वाकई में बहुत हटके कर रहे हैं फस्स सॉंग आ रहा है लुट पुट गया सॉंग पहला सॉंग रिलीज हो जाएगा डंकी का टाइमिंग इनों नहीं दिये लेकिन यूजुली जो रिवील करे जाते हैं सॉंग या फिर टीजर वो दस से ग्य कुछ कहानी कॉंटेंट से रिलेटे मूबी की स्टोरी से रिलेटेड कुछ निकाल देंगे ताकि excitement लेवल और बढ़ जाए वैसे excitement लेवल फुल हाई है बिल्गुल हाई है देखते हैं सॉंग के रूप में कहानी ना घुसर दें मला कुछ भी गर सकती है अभी लुट देखते हैं कल का वेट करते हैं बहुत वेट था समय भी कम है तो कल से जो अभी तक यह लोग कह रहे थे ना कि भाईजाब डंकी के makers यह पिसा रॉक खान पिट गया मला हम सालार की जो फॉर्म देखकर कह रहे थे ना कि डंकी की हालत अब खराब होने वाली है कल तक का वेट कर लो after 11 ओफ एम आपको पता लग जाएगा कि भाईजदा डंकी की हाइप क्या होने वाली है यह फाडने वाले हैं बिग क्लैस होने वाले हैं और जबरदस्त होने वाले हैं मला अब जो है न मुकाबला यहां देखने को मिलना है बरावरी का मिलते के लिए वीडियो में बहुत excitement है फस्स सौंग के लिए आपका कितना excitement है इस drop 2 के लिए फस्स सौंग के लिए लुटपुट गया सौंग के लिए नीचे कमंड ओक सो जरू बता करना मिलते के लिए वीडियो में जैहित